Hello students, how are you all? Me Faraz Ahmed, welcome to my lecture series. Uh, last lecture we finish uh, binomial theorem. Today uh, we start function. Uh, basic uh, knowledge of function we gain. Just look on the function. Students, uh, functions पढ़ने से पहले ना हमें कुछ बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। तो पहले मैं आपका बेस बनाऊंगा, फिर हम फंक्शंस की तरफ चलेंगे। मे बी आज हम फंक्शन तक पहुंचें, अगर ना पहुंचे तो इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम फंक्शन ज़रूर कवर कर लेंगे। अब फंक्शंस को पढ़ने से पहले हमें किसके बारे में पता होना चाहिए, बस ध्यान से देखते रहना स्टूडेंट्स। फंक्शंस पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए किसके बारे में, रिलेशन क्या होता है। अगर रिलेशन पढ़ना है तो रिलेशन पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए कार्टेशियन प्रोडक्ट किसे कहते हैं। अगर कार्टेशियन प्रोडक्ट पढ़ना है तो उससे पहले एक और चीज़ के बारे में पता होना चाहिए, सेट क्या होता है स्टूडेंट। तो अब हमारी बात कहाँ पर आकर रुकी, सेट। तो पहले मैं सेट बताऊंगा सेट क्या होता है, फिर कार्टेशियन प्रोडक्ट, फिर रिलेशन, फिर हम फंक्शन के ऊपर पहुंचेंगे। तो ज़्यादा डिटेल में तो मैं जाऊंगा नहीं क्योंकि हमारी फिजिक्स है, तो फिजिक्स में मैं मैथ में इतना डिटेल में तो पढ़ना नहीं है। जस्ट सिंपल आपको आइडिया देना है सेट क्या है, कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है, रिलेशंस क्या होते हैं और फिर फंक्शंस क्या होते हैं। फिर हमें जो अपना सिलेबस का टॉपिक है LIMIT OF A FUNCTION, फिर हमने वो डिस्कस करना है। तो पहले हम सेट के बारे में जान लेते हैं। तो हम सबसे पहले क्या स्टडी करने वाले हैं स्टूडेंट्स, सेट के बारे में कि सेट हमारे पास क्या होता है। चलिए सेट स्टार्ट करते हैं। What is set, what is set, set क्या है स्टूडेंट्स। काफ़ी सारे ऑथर्स ना अपने अपने डेफिनेशंस देते हैं, सेट में भी डिफाइंड दिस, सेट में भी डिफाइंड दिस, बट सिंपल आपको मैं बताऊंगा कि सेट एक्चुअल में होता क्या है। Collections of distinct object only, बस आपने इतना याद रखना है किसकी कलेक्शंस होती है सेट के अंदर, डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट यानी अलग अलग ऑब्जेक्ट से कलेक्शन को हम क्या कहते हैं, सेट कहते हैं। तो डेफिनेशन इसकी क्या आ जाएगी, कलेक्शंस ऑफ, स्टूडेंट्स पेपर में आ तो आपको डेफिनेशंस नहीं आने वाली, तो बस आप इसका कंसेप्ट समझो, collection of well defined, well defined and distinct object, distinct object यानी अलग अलग ऑब्जेक्ट की कलेक्शंस। और ऐसे ऑब्जेक्ट, ऐसे नहीं है रफली कोई भी ऑब्जेक्ट्स लेकर आओ जाए तो उसको हम सेट कह देते हैं। कंपलसरी क्या है स्टूडेंट्स, वेल डिफाइंड होने चाहिए। यहाँ पर तीन वर्ड्स हैं, कलेक्शन, Well defined and distinct student, ये तीन यहाँ पर डिफरेंट वर्ड्स हैं, पहले हम इनको समझेंगे तभी हम सेट के बारे में समझ सकते हैं। स्टूडेंट्स, आपको यूट्यूब पर कोई भी ऐसा लेक्चर नहीं मिलेगा जिसके अंदर आपको फंक्शंस के अंदर, फिजिक्स के अंदर ये चीज़ें कोई पढ़ा दे आपको, बिकॉज जो जितने भी आपको यूट्यूबर्स मिलेंगे वो शॉर्टकट मारते हैं, स्टूडेंट के बारे में कोई भी नहीं सोचता है। तो मेरी ये कोशिश रहनी चाहिए कि मैं आपके बारे में, आपके जो बेसिक नॉलेज है उसको भी इम्प्रूव करना है। तो आपको पहले ये सेट के बारे में पता होगा तभी तो आपको फंक्शन पता चलेंगे, डायरेक्टली आपको फंक्शन क्या पता कहाँ से आ गए। तो पहले हम ना अब इस सेट को पढ़ेंगे, फिर हम आगे मूव करते हैं। तो कलेक्शन तो सबको पता है, इकट्ठा करना यानी मिलाना, कहीं से आपने कलेक्ट किया कोई मटेरियल, यानी कलेक्शन का सिंपल मीनिंग स्टूडेंट्स क्या होता है, जमा करना। अब आता है नेक्स्ट वर्ड वेल डिफाइंड क्या होता है। वेल डिफाइंड ऐसी चीज़ को कहते हैं जिसके बारे में आपको अच्छी खासी नॉलेज होती है, आप अच्छे खासे तरीके से जानते हैं वेल डिफाइंड क्या। फॉर एग्जांपल स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें, यहाँ हमने रजौरी डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो रजौरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर अगर मैं आपको बोलूँ कि एच एम स्कूल की हम बात करते हैं, हर एक जानता है एच एम स्कूल के बारे में कि H M school college level तक वहाँ पर तक पढ़ाया जाता है, काफ़ी अच्छा स्टाफ है वहाँ पर, हर चीज़ अवेलेबल है। दिस इज़ वेल डिफाइंड, यानी हम जानते हैं अच्छे तरीके से कि वहाँ पर क्या है तो क्या नहीं है। अगर हम अपनी university B, B G S B U की बात करें तो हम जानते हैं वो यूनिवर्सिटी यहाँ से 7.6 किलोमीटर अवे है, फिर वहाँ पर जाने का तरीका क्या है, किस तरीके से हम जा सकते हैं, फिर वहाँ अगर हम जाएंगे तो वहाँ पर हमें किस किस सब्जेक्ट में पीजी करने को मिलता है, वहाँ पर क्या क्या है हमारे पास इंजीनियर लैब्स हैं, यानी ऐसी चीज़ें जिनके बारे में अच्छे तरीके से हम जानते हैं उनको हम क्या कहते हैं, वेल डिफाइंड कहते हैं। अब लास्ट वर्ड है यहाँ पर डिस्टिंक्ट क्या होता है। डिस्टिंक्ट सिंपल सा मतलब है अलग अलग, यानी अलग अलग चीज़ों को हम क्या कहते हैं, डिस्टिंक्ट करना, यानी डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ऐसी चीज़ों को हम क्या कहते हैं, डिस्टिंक्ट कहते हैं। तो सेट स्टूडेंट्स क्या हो गया, ऐसी चीज़ों की कलेक्शन, एक तो वो वेल डिफाइंड होनी चाहिए, दूसरा क्या होनी चाहिए, वो डिस्टिंक्ट होनी चाहिए। आई होप कि सेट आपको पता चल गया होगा कि सेट क्या होता है। अब कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है सेट के अंदर। सबसे पहली टर्म्स आती है सेट के अंदर, ऑब्जेक्ट क्या है, हम ऑब्जेक्ट भी कहते हैं और एलिमेंट्स भी कहते हैं। अब ऑब्जेक्ट और एलिमेंट क्या हो गया, जितनी भी चीज़ें आप कलेक्ट करके लाए हो उन सारी चीज़ों को या तो हम ऑब्जेक्ट कहते हैं या हम सेट के क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, एलिमेंट्स कहते हैं। अब जर्नल फॉर्म जो है ना ऑब्जेक्ट और एलिमेंट्स की जर्नल फॉर्म क्या है, हम किस तरीके से इनको डिनोट करते हैं, denoted by small letters. Small letters में हम स्टूडेंट्स को डिनोट करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास क्या है, कुछ सेट के एलिमेंट है जिसमें ए भी हो सकता है, आई भी हो सकता है, आई भी हो सकता है, ओ भी हो सकता है, you and so on, कुछ भी हो सकता है इनमें से हमारे पास। यानी स्मॉल अल्फ़ाबेट्स में हम जर्नल फॉर्म देते हैं। ज़्यादातर ना ज़्यादातर केसेस में हम एक्स का यूज़ करते हैं या वाई का यूज़ करते हैं सेट के एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट करने के लिए। अब स्टूडेंट नंबर सेकंड बात है, जो सेट होता है खुद उसको हम किससे डिनोट करते हैं? सेट खुद किससे डिनोट किया जाता है? कैपिटल लेटर से, या हम कहते हैं कैपिटल अल्फ़ाबेट से, डिनोटेड बाय कैपिटल लेटर। किसको स्टूडेंट्स? सेट को। फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई सेट है, उसको हमने डिनोट कर दिया कैपिटल ए से भी कर सकते हैं, बी से कर दिया, एन से कर दिया, आर से कर सकते हैं, क्यू से। जब कभी आपको ऐसा हो, आपको ऐसे वर्ड्स अगर मिलना स्टार्ट हो जाएं तो it means वो क्या है, हमारे आपके पास सेट होने वाले हैं स्टूडेंट। बट यहीं पर बात ख़त्म नहीं होती। सेट की एक थर्ड, अ, जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है कि सेट के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको हम रखते कैसे हैं student. This is very important. तो सेट के एलिमेंट्स को हम इनक्लोज करते हैं करली ब्रैकेट्स के अंदर। किस में इनक्लोज किया जाता है? Enclosed in curly brackets. Special ये ब्रैकेट्स इसी के लिए यूज़ किए जाते हैं। अब इनकी शेप कैसी होती है करली ब्रैकेट्स की? तो ये इस जैसी होती हैं, ऐसी होती है स्टूडेंट्स करली ब्रैकेट्स। अब एग्जाम्पल के तौर पर ना अगर हम बात करें, फॉर एग्जांपल कौन कौन से हमारे पास सेट होते हैं, तो स्टूडेंट बचपन से आप पढ़ते हो नेचुरल नंबर सबने पढ़ा होगा। तो नेचुरल नंबर एक्चुअल में एक सेट होता है। क्या होता है? एक सेट है जिसमें आपके पास क्या मिलते हैं? नेचुरल नंबर मिलते हैं। स्टूडेंट पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं इसको रब करता हूँ। ओके स्टूडेंट्स, एग्जाम्पल क्या है सेट के स्टूडेंट? एग्जाम्पल्स, फर्स्ट एग्जाम्पल है सेट ऑफ नेचुरल नंबर। बचपन से आप पढ़ते आ रहे हो नेचुरल नंबर की डेफिनेशन, अब आपको पता चलेगा कि नेचुरल नंबर एक्चुअल में क्या है, एक सेट होता है हमारे पास। नंबर सेकंड है सेट ऑफ इंटीजर्स। जितने भी नंबर स्टूडेंट आपने पढ़े होंगे वो सारे के सारे क्या हैं आपके पास सेट होते हैं। नंबर थर्ड, जैसे सेट ऑफ रेशनल नंबर है आपके पास, सेट ऑफ रियल नंबर्स हैं, दिस इज ऑल सेट। एक और स्टूडेंट आपने पढ़ा होगा set of vowels, set of vowels. अब जो नेचुरल नंबर का सेट है उसको हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, तो आपने स्टूडेंट देखा होगा जो नेचुरल नंबर का सेट होता है उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, कैपिटल एन यूज़ करते हैं। दैट्स वाई मैंने आपको कहा था कि हम सेट के जो सेट खुद जो होता है वो एक कैपिटल अल्फ़ाबेट से डिनोट किया जाता है, इसीलिए नेचुरल नंबर के लिए हम कैपिटल एन का यूज़ करते हैं। और इसके जितने भी एलिमेंट्स होते हैं उसको हम किस में डाल देंगे, करली ब्रैकेट्स के अंदर रखेंगे। One two three four so on, इस तरीके से इनक्लोज कर दिया। तो ये हमारे पास नेचुरल नंबर का एक सेट आ गया स्टूडेंट आपके पास। इंटीजर आप सबको पता होगा स्टूडेंट, जेड से डिनोट करते हैं, Z capital letter, Z capital letter हम यूज़ करते हैं। अब इसके अंदर क्या क्या हो सकता है, जैसे यहाँ पर सो ऑन माइनस वन है, फिर ज़ीरो है, फिर वन है, फिर टू है एंड सो ऑन, ये मूव करेंगे क्योंकि नंबर कभी ख़त्म नहीं होते। यहाँ पर माइनस टू आप लिख दो इस तरीके से स्टूडेंट। अब बात आती है वावल्स की, सेट ऑफ वावल्स। अब आप वावल्स के लिए we use करो, जेड यूज़ करो, क्योंकि इसके लिए कोई पर्टिकुलर नोटेशन तो है नहीं है, इसके लिए हम वी यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर। अब आप सबको पता है वावल्स कौन कौन से थे, A, E, I, O and U. अब स्टूडेंट एक जानी मानी एग्जांपल आपने क्लास टेंथ में पढ़ी होगी, अगर किसी को, किसी बच्चे ने प्रोबेबिलिटी अच्छे से पढ़ी होगी तो उसको पता होगा प्रोबेबिलिटी के अंदर जब हम डाइस को रोल करते हैं तो हम कहते हैं इसकी सैंपल स्पेस में क्या क्या आ सकता है। तो सैंपल स्पेस में क्या क्या आ सकता है, उस वक्त हम क्या करते हैं, एस से हम डिनोट करते हैं, हम कहते हैं क्या क्या आ सकता है, वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री भी, फोर भी, फाइव भी, सिक्स भी। अब स्टूडेंट्स देख लो, आपने पढ़ा तो है बट अब नाम नहीं थे इसका जानते, एक्चुअल में ये एक सेट है आपके पास, यानी डाइस को रोल किया तो आपके पास वन से सिक्स तक नंबर है, तो आपके पास सेट बन गया, क्योंकि ये है आपके पास करली ब्रैकेट्स, ये कैपिटल एस है और ये है उस सेट के आपके पास एलिमेंट्स है स्टूडेंट। तो I hope कि आपको सेट अच्छे समझ में आओगे। ये ज़रूरी नहीं है स्टूडेंट के नंबर ही आपके पास हो सकते हैं, कोई भी वेल डिफाइंड हो सकता है। फॉर एग्जांपल क्लासों के बच्चों की हाइट हम ले लेते हैं कि उन बच्चों की उन बच्चों की हाइट ले लो जिनकी पाँच फुट हाइट है, तो उन सब का एक आप कलेक्शन हमें दे दो, तो हम सेट बना के एक देंगे आपको। इसी तरीके से हम कहते हैं कि उन बच्चों के कलेक्शन ले लो जिनके 80 प्लस नंबर आए हैं, तो वो भी क्या बनेगा, एक सेट बनेगा हमारे पास। अब सेट में ख़ास बात क्या होती है कि ये वेल डिफाइंड होते हैं। आपके लिए सेट इतना ही काफ़ी है। अब हम आगे चलते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट की तरफ कि कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है। बाकी स्टूडेंट्स जो, जो बच्चे आगे नॉन मेडिकल स्ट्रीम के हैं वो मैथ के अंदर फर्स्ट यूनिट इलेवंथ के अंदर सेट पढ़ेंगे अच्छे तरीके से, वो आपने वो सेट वहाँ पर डिस्कस करना है, बट मैंने एक आपको आइडिया दे दिया कि सेट आपके पास होता क्या है। नेक्स्ट आगे है स्टूडेंट्स कार्टेशियन प्रोडक्ट, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं इसको रब करता हूँ। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, अब कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है। कार्टेशियन प्रोडक्ट। अब स्टूडेंट प्रोडक्ट है तो मल्टीप्लाइकेशन के लिए एक का होना काफ़ी तो नहीं है, कम से कम दो चीज़ों का होना चाहिए। फॉर एग्जांपल हम मल्टीप्लाई करते हैं, हम कहते हैं हमें मल्टीप्लाई करना है तो मैंने टू लिख दिया, तो आप मुझे बोलोगे सर किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, तो हमें, मैं कहूँगा बच्चों या तो ज़ीरो लिखो या वन लिखो, टू लिखो, आपकी मर्ज़ी है। तो इस तरीके से ना मल्टीप्लाइकेशन प्रोडक्ट के लिए कम से कम दो चीज़ों का होना कंपलसरी है, बट यहाँ पर नंबर नहीं होंगे स्टूडेंट्स, इस कार्टेशियन प्रोडक्ट में नंबर नहीं होते, बिकॉज इसका जो पूरा नाम है वो होता है Cartesian product of two set. पूरा नाम क्या है इसका, Cartesian product of two sets, यानी हमें सेट्स की कार्टेशियन प्रोडक्ट, सेट को मल्टीप्लाई किस तरीके से करते हैं ये हम हमको यहाँ पर समझना है। तो स्टूडेंट चलिए हम समझते हैं कि हम दो सेट्स को किस तरीके से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। स्टूडेंट्स मैं पहले इसकी डेफिनेशन आपको बता देता हूँ। अगर हमारे पास दो सेट हैं, let A and B be any two set, अगर आपके पास कोई भी दो सेट है ए एंड बी उस वक्त देन देन क्या होगा, Cartesian product of A and B is denoted by, किस तरीके से डिनोट करेंगे इसको हम, is denoted by A cross B. Students multiply नहीं है, क्रॉस है, A cross B and is defined as, और इसको हम क्या डिफाइन करते हैं, एंड इज डिफाइंड एज, किस तरीके से डिफाइन करेंगे ए क्रॉस बी को, ए क्रॉस बी। अब स्टूडेंट्स पहले मैं आपको बता दूं, अगर टू मल्टीप्लाई ज़ीरो करो तो ज़ीरो आएगा, टू मल्टीप्लाई वन करो तो वन आएगा, यानी नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई करके नंबर ही आता है। इसी तरीके से सेट को सेट से मल्टीप्लाई करेंगे तो अगेन हमें एक सेट ही मिलने वाला है। तो आप याद रख लेना कि ए क्रॉस बी अगर ए सेट है बी सेट है तो अगेन आपको क्या मिलेगा, एक सेट ही मिलेगा। सेट है तो इट मीन्स करली ब्रैकेट्स में होने वाला है। अब इस सेट के अंदर कैसे एलिमेंट आएंगे, तो याद रखना यहाँ पर जो भी पहला सेट होगा तो यहाँ पर फर्स्ट एंट्री जो है वो उसी सेट की होगी, दूसरी एंट्री जो है वो दूसरे सेट की होने वाली है। ये बड़ा स्टूडेंट्स आपने ध्यान से रखना है, याद रखना है। फर्स्ट एलिमेंट जो है वो फर्स्ट सेट से आने वाला है, दूसरा एलिमेंट जो है वो कहाँ से आने वाला है, दूसरे सेट से आएगा। और कार्टेशियन प्रोडक्ट के जो एंट्रीज हमारे पास यानी जो एलिमेंट्स होने वाले हैं वो इन प्योर फॉर्म में होने, यानी जोड़े में होंगे, सिंगल सिंगल नहीं होंगे, हमें ये ग्रुप में दो दो करके ये हमको मिलने वाले हैं। अब स्टूडेंट यहाँ पर मैंने ना एक दो सिंबल यूज़ कर दिया, तो अब स्टूडेंट सोच रहे होंगे ये क्या, ये क्या सर ने यूज़ कर दिया है। स्टूडेंट पहले तो इसको रीराइट करके मैं दोबारा लिखता हूँ। यहाँ पर आएगा ए इस तरीके से, और ए क्या है, बी से बिलोंग करता है, ए से, सॉरी ए क्या है, एंट्री है, और ये कहाँ से बिलोंग करती है, ए से। और फिर क्या आएगा, बी जो है ये कहाँ से बिलोंग करने वाला है, बी से। अब ये जो मैंने फॉर्म लिखी सेट की, इसको बोलते हैं हम सेट बिल्डर फॉर्म। याद रखना है, दो फॉर्म आप सेट की पढ़ोगे, ये वाली जो फॉर्म है जिसमें हम ना शॉर्ट फॉर्म में पूरी बात कह देते हैं, पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, तो ऐसी फॉर्म को हम कौन सी फॉर्म कहते हैं, यह आपके पास सेट बिल्डर फॉर्म। अब ये वाला क्या होता है, इसको हम बोलते हैं बिलोंग्स टू।
बिलोंग्स टू, यानी ये कहाँ से बिलोंग करने वाला है, ए से बिलोंग करने वाला है। डेफिनेशन समझ में आ गई। अब हम एग्जांपल करते हैं तो आपको अच्छे से तरीके से समझ में आ जाएगा कि हम कार्टेशियन प्रोडक्ट किस तरीके से हम निकालते हैं। एग्जांपल क्या है, मान लो आपके पास एक सेट है ए और एक सेट क्या है बी, तो हम इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालना चाहते हैं। मान लो इसके अंदर आता है वन टू थ्री, ये तीन एलिमेंट है, और यहाँ पर क्या क्या आता है फाइव एंड फोर, और हमें आ जाता है क्वेश्चन के कार्टेशियन प्रोडक्ट फाइंड करो ए क्रॉस बी का। तो स्टूडेंट किस तरीके से सॉल्व करेंगे, बस बड़ा ही ईजी है। ए क्रॉस बी आपको फाइंड करना है। अब किस तरीके से ये फाइंड होगा, जैसा कि डेफिनेशन कहती है फर्स्ट एलिमेंट हमेशा फर्स्ट सेट से आएगा। तो यहाँ पर ए अगर पहला है तो पहले हम वन से स्टार्ट करने वाले। यहाँ पर क्या आएगा वन, और बी का क्या है फाइव, तो यहाँ पर क्या आ गया फाइव आ गया। और इस तरीके से ब्रैकेट रख देना because ये जोड़ा बन गया आपके पास, प्योर बन गया। फिर क्या आएगा वन, फिर क्या आएगा फोर। इस तरीके से स्टूडेंट याद रखना है आपको। सिंपल मैं कहता हूँ वन को फाइव से जोड़ दो, फिर वन को फोर से जोड़ दो, यानी पहले इस एलिमेंट को इन सबसे आपको जोड़ना है, फिर आगे मूव करना है। अब वन इन दोनों से जोड़ गया, अब टू की बारी है तो क्या आएगा टू फाइव, फिर क्या आएगा टू फोर, इस तरीके से। फिर क्या होगा थ्री फाइव, और फिर क्या होगा थ्री सिक्स होगा। बस स्टूडेंट इतना ही हमारे पास ग्रुप बनेगा कार्टेशियन प्रोडक्ट में। सॉरी करली ब्रैकेट्स यहाँ पर अंदर नहीं आने वाली, यहाँ पर सिंपल ब्रैकेट का हमने यूज़ करना है, करली ब्रैकेट्स इन पर आपको यूज़ करनी है। स्टूडेंट ये आपके पास आ गया क्या कार्टेशियन प्रोडक्ट, यानी ए क्रॉस बी हमने फाइंड किया, वन को इससे जोड़ा, फिर वन को इससे जोड़ा, फिर टू को इससे, फिर थ्री को इससे, sorry sorry just a minute wait, one को फाइव से जोड़ा, वन को फिर किससे जोड़ना है फोर से, फिर टू को फाइव से, फिर टू को फोर से, फिर थ्री को फाइव से, फिर थ्री को किससे स्टूडेंट जोड़ना हमको फोर से जोड़ना है। I hope कि आपको अच्छे से ये भी पता चल गया होगा कार्टेशियन प्रोडक्ट किस तरीके से निकाला जाता है। यहाँ पर क्या था स्टूडेंट फाइव और यहाँ पर क्या है फोर, फाइव एंड फोर। स्टूडेंट्स का स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम एक एग्जाम्पल और करते हैं तो फिर कार्टेशियन प्रोडक्ट को ख़त्म करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, एक एग्जाम्पल मैं आपको और करवाऊंगा इसकी। यहाँ पर क्या था ए क्रॉस बी। अब स्टूडेंट्स अगर ए क्रॉस बी ना पूछा होता, आपको पूछा होता था बी क्रॉस ए निकालो, फिर आपको कैसे फाइंड करना था। मैंने सेट मिटा दिया, मैं यहाँ पर दोबारा लिख देता हूँ। क्या था मेरे पास वन टू थ्री, फिर क्या था बी में five four. Student ये मत सोचना कि मैं वन टू लिख रहा हूँ, one two three four five, ऐसा नहीं है। यहाँ पर फोर पहले आना चाहिए था, फाइव बाद, वैसा नहीं, आपकी मर्जी जैसे मर्जी सेट को बना सकते हो। अब स्टूडेंट्स क्या तरीका है, बी क्रॉस से निकालना है, अब यहाँ से ऊपर को चलना है, तो पहले क्या आएगा, बी की फर्स्ट एंट्री फाइव वन आएगा, फिर क्या आएगा फाइव टू आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा फाइव थ्री आ जाएगा। रूल्स स्टूडेंट याद रखना, फाइव को वन से, फाइव को टू से, फाइव को थ्री से। अब नेक्स्ट क्या होगा फोर वन, फिर क्या होगा फोर टू, एंड लास्ट पे क्या होगा फोर थ्री हो जाएगा। I hope के स्टूडेंट आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट भी अच्छे समझ में आ गया होगा। याद रखना फर्स्ट एंट्री फर्स्ट सेट से, सेकंड एंट्री यहाँ से आपको पता चलेगा किसकी पहली एंट्री होगी किसकी सेकंड एंट्री होने वाली है। Okay student, thank you very much. आज हम इतना ही रखेंगे। और स्टूडेंट्स प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि आने वाली वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन तभी मिलेंगी जब आप सब्सक्राइब करोगे। Okay student, thank you very much. आज हम इतना ही रखते हैं। See you next.